जी से गुजारिश करती हूँ कि मैं समय हूँ एवं आसन ग्रहण कराए। मैं राजीव जी से अनुरोध करती हूँ कि वे प्रसिद्ध वायलिन वादक अजंता फार्मा के को महान समाजसेवी, कला प्रेमी माननीय मैं अनिल कुमार जी से आग्रह करती हूँ कि वे प्रसिद्ध
ने भारत की कला, भारत की संस्कृति को नई ऊंचाइयों तक पहचानने में अपना योगदान दिया। इसी श्रृंखला में शहनाई के जादूगर भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खान साहब, जो अपने आप में एक अनोखे और विरले कलाकार थे, उनकी शहनाई की गूंज को आज उनकी दत्तक पुत्री सोमा घोष आज विश्व के कोने-कोने में पहुंचा रही हैं। खान साहब ने देश और दुनिया को अलग-अलग हिस्सों में अपनी शहनाई की गूंज से लोगों को मोहित किया और अब सोमा घोष जी उनके जन्म शताब्दी वर्ष पर देश के साथ इंग्लैंड और अमेरिका में भी उनके नाम से एक भव्य कार्यक्रम का आयोजित कर रही हैं। मैं समझता हूं आपकी उपस्थिति उनकी पहचान भारत के सम्मान को एक नई दिशा देगी, नया आयाम स्थापित करेगी। आपकी सादर उपस्थिति ऐसे सभी कार्यक्रमों में प्रार्थनीय है। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के
इत्यादि क्षेत्र में अपने आवाज़ का जादू जगाने वाले देश एवं विदेश के कई सार्वजनिक आयोजनों की।
शोमा घोष को बधाई ही नहीं, धन्यवाद देना चाहूंगा। I think she set an example. मैंने जिंदगी में किसी पुत्री को इतना सुंदर, इतना कलात्मक, इतना बड़ा उपहार अपने पिता को देते नहीं देखा। मैं जानता हूं उस्ताद साहब जहां भी होंगे देख रहे होंगे और आपको कोटि-कोटि आशीर्वाद दे रहे होंगे। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान यानी क्या? क्या केवल एक अति कुशल शहनाई वादक? क्या एक अति सफल शास्त्रीय संगीतकार या सर्वोच्च पुरस्कार विजेता भारतीय? इन सब से बहुत ज्यादा, बहुत आगे उनके सुरों के माध्यम से वो हमारी रगों में बसे हुए हैं। Ustad Bismillah Khan, I dare say, is part of musical psyche of a great nation.
बिस्मिल्लाह खान एक महान देश के जनमानस का अभिन्न अंग है। देखिए, शहनाई के रोचक सुर, कभी ये कोशिश कीजिएगा, फजा में बिखरे, कुछ देर के लिए आंखें मूंद लीजिए और क्या मंजर आपके दिमाग के कैनवस पर गुजरेंगे। जैसे हो दिवाली की वो मुंह अंधेरी रात, यज्ञ की वेदी से उठता हुआ धुआं, जाहिर है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान का कॉन्सर्ट। उसके बाद वो बाकायदा घेरे गए। वहां के लोगों ने कहा कि आप अपने देश का संगीत, संस्कृति सारे सारी दुनिया में फैला रहे हैं, आपके परस्तार, आपके मुरीद हर जगह हैं, आप यहाँ आके क्यों नहीं बसते जैसे कि आपके कुछ साथी बस गए हैं, यहाँ के लोगों में फैला रहे हैं और पैसे, नाम, शोहरत सब कुछ अर्जित कर रहे हैं। विदाउट मिसिंग अ बीट उनका जवाब था, हाँ मैं बस तो यहां जरूर जाऊं, लेकिन मेरी दो शर्तें हैं। पहली शर्त ये कि मेरी गंगा मैया यहां वाराणसी के थे, मेरी गंगा मैया यहां बहनी चाहिए, और मेरी मेरे सुबह के रियाज के लिए काशी विश्वनाथ का मंदिर यहां हो। So to perpetuate memory of this extraordinary artiste, equally extraordinary Samman has been perpetuated. विश्व में अपना स्थान कायम करने के लिए कितना संघर्ष, कितनी जद्दोजहद की है। लेकिन किसी कलाकार के नाम से पहले उपाधियों की श्रृंखला हमें यह बताती है कि वही विश्व उस कलाकार को कितने सम्मान की दृष्टि से देखता है। और जब आपके नाम से लंबी उस उपाधियों की श्रृंखला हो जाए तो समझिए आप एक किंवदंती बन गए, आप एक लेजेंड बन गए। नाम है संगीत कला रत्न पद्म विभूषण संगीत मार्तंड पंडित जसराज।
कलाकार हैं, लेकिन आपकी गायकी इतनी व्यक्तिपरक है, इतनी इंडिविजुअलिस्टिक है कि मेरा निजी ख्याल है कि चाहे एक दो साल ना सही, कुछ अरसा ना सही, दो एक पीढ़ी में जसराज घराना स्थापित हो जाएगा और गायक गायिका बड़े गर्व से कहेंगे कि हम जसराज घराने के शिष्य हैं। देवी और सज्जनों, भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खान सम्मान प्रदान किया जा रहा है पद्म विभूषण संगीत मार्तंड पंडित जसराज को। श्री उदित राज जी, माननीय राजीव जी, डॉक्टर शोमा घोष।
मान्यवर, आप हमारा हार्दिक अभिनंदन स्वीकार करें। मैं माननीय उदित राज जी कि वे पुष्पगुच्छ और स्मृति चिन्ह से माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी का स्वागत सम्मान करें। जोरदार तालियों से स्वागत। मैं अनिल कुमार जी से, शुभांकर जी से और सोमा जी से अनुरोध करती हूँ कि वे पुष्पगुच्छ स्मृति चिन्ह से माननीय श्री उदित राज जी का स्वागत एवं सम्मान करें। मैं शुभांकर घोष जी, सोमा घोष जी से निवेदन करती हूँ कि वे माननीय श्री हरीश भीमानी जी का पुष्पगुच्छ एवं स्मृति चिन्ह से स्वागत करें। मैं पंडित जसराज जी, हेमा जी से गुजारिश करती हूँ कि वे माननीय श्री मधुसूदन अग्रवाल जी का पुष्पगुच्छ एवं स्मृति चिन्ह से सम्मान करें। पंडित जसराज जी और हेमा जी, मधुसूदन। मैं डॉक्टर सोमा घोष जी से और शुभांकर घोष जी से अनुरोध करती हूँ कि वे माननीय श्री उदित नारायण जी का स्वागत पुष्पगुच्छ एवं स्मृति चिन्ह से करें। मैं सोमा जी और राजीव जी से गुजारिश करती हूँ कि वे माननीय उस्ताद नाजिम बिस्मिल्लाह खान साहब का पुष्पगुच्छ एवं स्मृति चिन्ह से सम्मान करें। माननीय उस्ताद नाजिम बिस्मिल्लाह खान साहब का पुष्पगुच्छ एवं स्मृति चिन्ह से स्वागत। मैं सोमा जी और अनिल कुमार जी से गुजार धन्यवाद। इसके अलावा हमारे यहाँ और भी महानुभाव हैं जिनका हम कि माननीय उस्ताद श्री अली अब्बास जी का पुष्प स्वागत करें, स्मृति चिन्ह भी प्रदान करें। इसके अलावा LIC, State Bank, Union Bank और अलग एडवर्टाइजिंग की गीतिका जी भी अगर उपस्थित हो तो कृपया मंच पर पधारें। जसराज जी के संबोधन हेतु।
जय हो। मंच पे उपस्थित सभी आदरणीय सम्मानीय ने मेरा प्रणाम। आज जो <clears throat> मुझे जो सम्मान मिला है उसकी मैं, उसकी परिभाषा तो मैं कर ही नहीं सकता। यूँ तो दो चार सम्मान मिले हैं, मगर ऐसा सम्मान नहीं। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान साहब को मैं क्या, सारे बड़े-बड़े से कलाकार उनको फॉलो करते थे, उनके सुर को देखते थे। और मैं एक बात बताऊं, ऊपर वाला जानता है, वो मुझे बहुत प्यार करते थे। मैं, मुझको बीड़ी सिगरेट से ज़रा तकलीफ़ होती है, उस्ताद तो बीड़ी पीते थे, तो।